आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कि Bhandara Style Aloo Matar ki Sabzi आप किस तरीके से बना सकते हैं। आप इस सब्ज़ी को घर पर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही स्वाद ये बनकर तैयार होती है। चलिए फिर शुरू करते हैं और देखते हैं। सबसे पहले यहाँ पर टमाटरों को उबाला जा रहा है और मैश किया जा रहा है। सबसे पहले पानी लिया, उसमें टमाटर डाले और टमाटरों को बीच-बीच में इस तरीके से मैश कर रहे हैं ताकि ये जल्दी से सॉफ्ट हो जाए। अब यहाँ दूसरी तरफ सरसों के तेल को धुआँ उठने तक गर्म किया गया है। उसके बाद उसमें डाला गया है ज़ीरा और ज़ीरा के साथ-साथ यहाँ पर खड़े मसालों में जाएगा तेज़ पत्ता भी। तेज़ पत्ता और ज़ीरा के अलावा इसमें और कुछ भी नहीं डाला गया है खड़े मसालों की अगर हम बात करें तो। अब यहाँ पर जाएगा अदरक और हरी मिर्ची। बहुत अच्छे से इसे कूट कर लिया है। अगर आप घर पर बना रहे हैं तो अदरक और हरी मिर्ची को कूट लें, पीसना नहीं है मिक्सी में। अब इसके बाद इसमें जा रहा है कसूरी मेथी, जिससे सब्ज़ी का जो फ्लेवर है वो और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो बस इसे इसी तरीके से चला चला कर भूनते रहेंगे ताकि बढ़िया से सारी चीज़ें पक जाए। सब्ज़ी में अच्छा कलर आए इसलिए यहाँ पर गई है कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर। और दूसरी तरफ देखिए यहाँ पर जा रहा है सब्ज़ी में दही, ताकि सब्ज़ी जो है वो और ज़्यादा स्वाद बनकर तैयार हो। जैसे ही दही डालेंगे दूसरी तरफ जो करछी है, जो पलटा है, उसे चलाते जाएँगे ताकि जो दही है वो फटे ना। और आप देख सकते हैं कि जो सब्ज़ी का कलर है वो अभी से ही कितना बढ़िया आ रहा है। जैसे ही दही थोड़ा सा पक जाएगा उसके बाद इसमें टमाटर डालेंगे। ये वही टमाटर है जो वहाँ पर बॉयल हो रहे थे, मैश हो रहे थे और आप देख सकते हैं कि कैसी इसकी कंसिस्टेंसी हो गई है, कितने अच्छे से ये उबल कर मैश हो गए हैं। तो अगर आप घर पर बनाएं तो आपको बिल्कुल इसी तरीके से करना है। अब जैसे ही टमाटर डाल दिए तो टमाटर डालने के साथ-साथ यहाँ पर मसाले भी जाएंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर हींग डाला गया है जो कि हर सब्ज़ी में बहुत ज़रूरी होता है। अब गई है इसमें हल्दी ताकि बढ़िया सा कलर भी आ जाए सब्ज़ी का। लाल मिर्ची पाउडर पहले कश्मीरी वाला डाला था, अब नॉर्मल वाला लाल मिर्ची पाउडर है इसमें। धनिया पाउडर हमने इसमें डाल दिया है, मतलब भैया ने डाल दिया है। और इसके साथ-साथ इसमें जा रहा है काली मिर्च का पाउडर, सौंठ का पाउडर, जी हाँ ड्राई जिंजर पाउडर जिसे कहते हैं वो भी डाला गया है। सौंफ का पाउडर डाला गया है जिससे सब्ज़ी का जो फ्लेवर है वो और भी अच्छा आएगा। चना मसाला जो छोले मसाला होता है वो इसमें डाला गया है, करीब करीब 3 पैकेट छोले मसाले के इसमें डाले गए हैं। इसके साथ साथ इसमें यहाँ पर पानी जाएगा ताकि जो मसाले हैं वो अच्छे से पक जाएं। अब यहाँ पर गया है किचन किंग मसाला, कम से कम 3 पैकेट किचन किंग मसाला का इसमें गया है, जिससे हर सब्ज़ी जो है वो टेस्टी बन जाती है। तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं। घर के हिसाब से अगर आपको क्वांटिटी चाहिए तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूंगी, आप वहाँ पर चेक कर सकते हैं, क्योंकि घर पर तो हम इतना सारा बनाते नहीं है ना, इसीलिए। तो मसाले बस डलते जाएंगे और जो करची है वो चलती जाएगी। आमचूर पाउडर डाला गया है ताकि जो सब्ज़ी है वो एकदम खट्टी खट्टी बने।
तभी तो मज़ा आता है ना सब्ज़ी को खाने में। अब यहाँ पर गया है ज़ीरा पाउडर और इसे डालने के बाद भी बढ़िया से इसे मिक्स किया गया है। फाइनली यहाँ पर गया है Garam masala. सब्ज़ी को बहुत अच्छे से चलाएंगे। भैया बीच बीच में इसे चलाते जा रहे थे ताकि सब्ज़ी में एक अच्छा बढ़िया उबाल आ जाए। उबाल आना ज़रूरी है। थोड़ी देर बाद आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं सब्ज़ी में अच्छा उबाल आ गया है। बस बीच बीच में इसे चलाते जा रहे हैं और अच्छे से इसे उबालते जा रहे हैं। अब यहाँ पर क्योंकि ये आलू मटर की सब्ज़ी है तो यहाँ पर मटर भी आप सामने की तरफ देख पाएँ, क्योंकि धुआं है तो वहाँ पर मटर भी उबालने के लिए रखे हुए हैं। यहाँ पर गया है मावा। सब्ज़ी में किसी भी चीज़ की कोई कमी नहीं है, हर चीज़ बहुत अच्छे से डाली गई है सब्ज़ी में। फ्लेवर और रिचनेस के लिए यहाँ पर मावा भी डाला गया है, जिसे हम खोया भी कहते हैं। तो आप चाहें तो मावा घर पर बना सकते हैं या मार्केट से भी ला सकते हैं। अब फाइनली इसमें नमक गया है। नमक हमेशा लास्ट में ही डालें ताकि हमें एग्जैक्टली पता लगे कि हमें कितना नमक की रिक्वायरमेंट है। अब यहाँ पर डाला जा रहा है पानी। पानी उतना डालें जितना आपको सब्ज़ी में झोल चाहिए। तो यहाँ पर तो बहुत ज़्यादा सब्ज़ी बन रही है तो उस हिसाब से कैंपर भर भर कर पानी के यहाँ पर डाले गए हैं, वो आप देख सकते हैं। तो देखिए सब्ज़ी बहुत अच्छी बन रही है, कलर बहुत अच्छा आया है। मटर उबल चुके हैं तो मटर को भी इसमें डाल दिया गया है। अब सब्ज़ी को ढक कर काफ़ी देर तक पकाया गया। तब तक ये देखिए यहाँ पर आलू उबल चुके हैं, उन्हें भी मैश किया गया। जब सब्ज़ी अच्छे से पक गई उसके बाद जो मैश किए हुए आलू हैं वो सब्ज़ी में डाले गए हैं। क्वांटिटी मैं आपको इस हिसाब से बता देती हूँ, जब भी आप ये सब्ज़ी बनाएं टमाटर आप ज़्यादा लें, आलू आप कम लें। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आप चार टमाटर ले रहे हैं तो आप तीन आलू लें। इस हिसाब का आप रेशियो रखेंगे तो सब्ज़ी जो है वो बहुत ही अच्छी और स्वाद बनकर तैयार होगी। तो देखिए आलू डल गए हैं, सब्ज़ी को बहुत अच्छे से मिक्स किया जा रहा है और अब इसमें फाइनली घी डाला जाएगा लास्ट में। जब भी सब्ज़ी बनाए, कोई भी सब्ज़ी बनाए, लास्ट में एक से दो चम्मच घी के डाल दें, उसका जो टेस्ट है वो अपने आप ही बढ़ जाता है। तो यहाँ पर देखिए सब्ज़ी बहुत अच्छे से मिक्स हो गई है। जैसा कि मैंने आपको बताया घी डाला जाएगा लास्ट में और इसके साथ ही इसमें जाएगा बहुत सारा धनिया भी। तो ये देखिए यहाँ पर भर भर कर धनिया भी डाला गया है ताकि इसका फ्लेवर और अच्छा हो जाए। बहुत अच्छी ये सब्ज़ी बनकर तैयार हुई थी। और यहाँ पर देखिए दाल का जो मसाला है वो भरा जा रहा है और यहाँ पर पूड़ियों की तैयारी भी की जा रही है और गर्मा-गर्म पूड़ियाँ जो हैं वो यहाँ पर बन रही है। ये देखिए, आहा हा, हर एक एक पूड़ी जो है वो बढ़िया से फूली है। कैसी लगी है आपको ये रेसिपी मुझे ज़रूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। जल्दी मिलेंगे हम अगली रेसिपी के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।